Hello friends, welcome to 7 minute tricks, part of Unacademy WiFi study. मैं Sanjeev Rathore एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन में। लास्ट सेशन में मैंने आपसे पूछा था कि आपको कौन से टॉपिक पर अगला सेशन चाहिए और आपने चूज़ किया Modal Verb को, तो मैं आपके लिए लेकर आया हूं Modal Verb पर एक इंपॉर्टेंट सेशन। आप सभी लोग जानते हो कि Modal Verb की संख्या टोटल कितनी होती है? तेरह, जिसमें आपका may, might, can, could, will, would, shall, should, must, use to, dare, need और आउट टू, ये तेरह होते हैं। इनके कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जो आपको ध्यान रखने हैं और इन्हीं पर आधारित आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बचपन में जब हम पढ़ते हैं तो महीनों हमें Modal Verb पढ़ाए जाते हैं। मे का यूज़ हम कब कर सकते हैं, शैल का यूज़ हम कब कर सकते हैं, शुड का यूज़ हम कब करेंगे, कैन का यूज़ हम कब करेंगे, यूज टू का यूज़ कब करेंगे। लेकिन जैसे जैसे हम उस एकेडमिक शिक्षा के बाद कंपटीशन में आते हैं तो कंपटीशन में आकर के हमें ज़रूरत होती है कंपटीशन लेवल के क्वेश्चंस को सॉल्व करने की। केवल और केवल वो कॉन्सेप्ट जो हमारे लिए कंपटीशन लेवल पे इंपॉर्टेंट हो उन्हीं को हमें जज करना है। तो मैं आपको बताऊंगा कि Modal Verb के कौन से कुछ पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। सबसे पहला वो पॉइंट आपको याद रखना है कि जब भी आपके सामने कोई Modal Verb आए तो Modal Verb के साथ आपको हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करनी है। कोई भी Modal Verb हो, कैन हो, कुड हो, शैल हो, शुड हो, विल हो, वुड हो, कैन, कोई भी आ जाए, Modal Verb के साथ हमेशा आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करना है। जैसे हमने लिखा we can go to temple, हम मंदिर जा सकते हैं। आप कभी ऐसे नहीं कर सकते कि we could went to temple. जब भी हम बात करेंगे किसकी, Modal Verb की, तो जनरल केस में Modal Verb के साथ हमेशा हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज होगी। तो ये वाला सेंटेंस आपका कैसा, सही। ये पहला पॉइंट आपको याद रखना, न वर्ब की ऐसे I S form, न वर्ब की सेकंड और थर्ड फॉर्म, केवल और केवल Modal Verb के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। अब सवाल उठता है क्या हमेशा Modal Verb के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आएगी? तो जवाब है नहीं। कुछ ऐसी कंडीशंस भी हैं जब Modal Verb के साथ हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज भी करते हैं। कैसे? सेकंड सॉरी थर्ड फॉर्म का यूज भी करते हैं। अगर कोई Modal Verb आपके सामने है और Modal Verb के साथ बी लगा है तो इसके साथ आती है वर्ब की थर्ड फॉर्म। क्यों? क्योंकि उस कंडीशन में Modal Verb आपका पैसिव में यूज होता है और पैसिव में आपने पढ़ रखा है कि पैसिव में हम वर्ब की थर्ड फॉर्म का ही प्रयोग करते हैं। तो देखो अगर ये लिखा हो It can be solved by anyone. अब आप देख पा रहे हो कैन आया था जो कि एक Modal Verb है, बी आया हुआ है, बी बताएगा कि Modal Verb आपका पैसिव में है, फिर उसके साथ आप वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज करोगे, उस कंडीशन में आप फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करोगे। तो जब भी आपको Modal Verb पैसिव रूप में यूज करते हुए मिले, पैसिव रूप में यूज हो, तो सेंटेंस आपका कैसा होगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म के रूप में Modal Verb के साथ आएगा। अच्छा, क्या और भी कोई कंडीशन है जब Modal Verb के साथ हम वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करते हैं? हाँ, और भी कंडीशन है। जैसे कभी आपके पास कुड हैव आ जाए तो कुड हैव के साथ हम वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज करेंगे, थर्ड फॉर्म। अगर कभी शुड हैव आ जाए तो शुड हैव के साथ भी वर्ब की कौन सी फॉर्म आएगी, थर्ड फॉर्म। अगर कभी माइट हैव आ जाए तो माइट हैव के साथ भी हम वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज करेंगे, माइट हैव के साथ भी वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करेंगे। अगर हम आपसे बात करें वुड हैव, तो इसके साथ भी हम वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज करेंगे, थर्ड फॉर्म, क्योंकि ये Modal Verb का पास्ट यूज होता है। सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी पर आधारित होते हैं, इसी रूल से पूछे जाते हैं, तो इस रूल का आप ज्यादा ध्यान रखें, ठीक है। तो कुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, शुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, माइट हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म और वुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो एग्जाम्पल देखिए, जैसे हमने लिखा we should have completed our homework. यहां पर आपके साथ शुड हैव आया था और शुड हैव के साथ हमने वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज की है, थर्ड फॉर्म। अगर Modal Verb अकेले यूज हो तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, बी आ जाए तो पैसिव में होगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म। कुछ एक ऐसी कंडीशन है जब हैव का यूज करते हैं तब उस कंडीशन में वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे, थर्ड फॉर्म। बाकी कहीं भी वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज नहीं होता है, इसे आप ध्यान रखना है। अब इस लेवल के क्वेश्चन नहीं आते एसएससी, डिफेंस, बैंक के एग्जाम्स में कि Modal Verb में कैन का यूज कहाँ कहाँ कर सकते हैं, मे का यूज कहाँ कहाँ कर सकते हैं, आ, आ, माइट का यूज कहाँ कहाँ कर सकते हैं। ऐसे क्वेश्चन अब एग्जाम्स में नहीं आते। अगर आप उन चीज़ों को पढ़ रहे हो या उन चीज़ों पर अपना वक्त बर्बाद कर रहे हो तो उनसे बाहर निकलो, वो आपके एग्जाम के लेवल की चीज़ें नहीं है, वो आपके एग्जाम्स में नहीं आने वाली। एक और कंडीशन जो आपको ध्यान रखनी है, जो कि हमने आपको सेंटेंस इंप्रूवमेंट में भी बताई थी कि जब भी आपके पास लेस्ट आएगा, इसका मतलब होता है कहीं ऐसा ना हो कि, लेस्ट का मीनिंग क्या होता है? लेस्ट का मीनिंग होता है कहीं ऐसा ना हो कि, ये आपका एक नेगेटिव वर्ड होता है तो इसके साथ कोई दूसरा नेगेटिव वर्ड यूज नहीं होगा। एक अच्छी बात यह है, Modal Verb का बहुत बड़ा हिस्सा है ये, क्योंकि इसके साथ सब्जेक्ट किसी भी नंबर या पर्सन का हो, सब्जेक्ट सिंगुलर हो, प्लूरल हो, फर्स्ट पर्सन हो, सेकंड पर्सन हो, हेल्पिंग वर्ब के लिए हमेशा शुड का ही यूज करेंगे। हमने लिखा move fast lest you should miss your train, you should miss your train. तो हमेशा याद रखना कि जब भी आपके पास लेस्ट आएगा, किसी भी नंबर या पर्सन का सब्जेक्ट हो, हमेशा शुड का यूज करेंगे। मेरी क्लासेस के पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। टेलीग्राम का नाम है Sanjeev sir English Unacademy. अगर आप इस टेलीग्राम को ज्वाइन करते हो तो आपको मेरी क्लासेस के लिंक, क्लासेस का पीडीएफ, सारी चीजें आपको मिलती रहेंगी। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट और नए वीडियो में। तब तक ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए, मेहनत करिए, जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और भी बहुत सारी क्लासेस के लिए। Thank you, जय हिंद।